हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रोमा और आपका स्वागत है ROMA'S KITCHEN में। आज मैं लेकर आई हूँ मखाने की खीर की रेसिपी। इस खीर को आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो चलिए झटपट से स्टार्ट करते हैं मखाना का खीर बनाना। तो मखाना की खीर बनाने के लिए यहाँ हमने लिया है 100 ग्राम मखाने और इसे इंग्लिश में फॉक्सनट भी बोलते हैं या लोटस सीड। तो अब इसे हम भूनेंगे। इसके लिए हमने एक कढ़ाई को गर्म किया है और इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून देसी घी। देसी घी मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में हमने करीब 10 से 15 काजू लिए हैं और 5 से 6 बादाम लिए हैं। इसे हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। यहाँ मैं काजू और बादाम ली हूँ, आप यहाँ अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। तो यहाँ हमारे काजू अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में हम किशमिश भी थोड़ा भून लेंगे। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस जब हमारी किशमिश हल्का फूलने लगे तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। इस तरह ड्राई फ्रूट्स भूनने से जो खीर का टेस्ट होता है बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ हमारे किशमिश भी भून चुके हैं, तो इसे हमने निकाल लिया एक बर्तन में। सेम कढ़ाई में हम थोड़ा और घी डालेंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मखाने। इसे भी हम घी के साथ भूनेंगे। मखाने को हमें मीडियम फ्लेम पर भूनना है। इसे हमारे मखाने अच्छे से क्रिस्पी होंगे। तो मखाने को हमें अच्छे से रोस्ट करना है जब तक कि ये क्रिस्प नहीं हो जाए। तो यहाँ हमारे मखाने अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं और इसे हमने करीब 7 से 8 मिनट भूना है मीडियम फ्लेम पर। और ये देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आया है, हल्का हल्का ब्राउन होने लगे हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम हाथों से इस तरह से दाब के देखेंगे। तो इस तरह से हमारे मखाने अच्छे से टूट रहे हैं, तो ये बिल्कुल परफेक्ट भुने हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल के ठंडा होने देंगे। इस तरह से घी में भुने मखाने से बने खीर में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ हमने सभी चीज़ों को अच्छे से रोस्ट कर लिया और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो जब तक हमारे ड्राई फ्रूट्स ठंडा हो रहे हैं तब तक हम इधर कढ़ाई में दूध गर्म होने डाल देते हैं। तो यहाँ हमने 1 केजी दूध लिया है और इसे हमने गर्म होने रख दिया है।
और इसे हम करछी से चला लेंगे ताकि हमारे दूध नीचे लगे नहीं। तो इस कढ़ाई में हमने मखाने भुने थे तो इसमें थोड़ा घी का अंश था, तो इससे हमारे दूध नीचे जलेंगे नहीं। और इसे हमने करछी से भी अच्छे से चला दिया है। तो इसी तरह हमें बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो इधर हमारे ड्राई फ्रूट्स भी ठंडे हो चुके हैं। तो इसे हम एक पॉलीथीन में लेके इसे बेलन से हल्का हल्का तोड़ देंगे इस तरह से। आप चाहें तो इसे मिक्सी जार में भी कर सकते हैं उसमें, लेकिन बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं, तो यहाँ मैं पॉलीथीन पे ही कर ली हूँ। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और यहाँ हम एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें हम रोस्ट किए हुए मखाने डाल लेंगे और थोड़ा मखाना हम निकाल लेंगे और इसे हम बस दो बार पल्स मोड पर चलाएंगे, जिससे कि हमारे मखाने थोड़े दरदरे हो जाएं। इसे हमें बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, बस इसी तरह करना है। और इधर हमारे दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है और इसे हमने मीडियम फ्लेम पर थोड़ा जलने के लिए रख दिया है ताकि हमारे दूध अच्छे से गाढ़े हो जाएं। तो दूध देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे थोड़े जल चुके हैं। इसे हमने करीब 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर गाढ़ा होने दिया है। तो अब हमारे दूध अच्छे से गाढ़े हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। यहाँ मैंने एक के जी दूध में करीब डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाला है। चीनी डालने के बाद इसे हम तीन से चार मिनट तक और थोड़ा सा जला दिए हैं और उसके बाद हम डाल दिए हैं ये क्रश किया हुआ मखाना और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे क्रश किया हुआ ड्राई फ्रूट्स और थोड़ा ड्राई फ्रूट्स हम गार्निश के लिए रख लिए हैं। अब हम इसे करछी से अच्छे से चला देंगे ताकि हमारे खीर लगे नहीं। तो इसे हमने अच्छे से चला दिया है और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने साबुत मखाने रखे थे वो, क्योंकि ये मखाने की खीर है तो इसमें मखाने दिखना चाहिए। तो इसमें हमने मखाने डाल दिए हैं और इसे हम अच्छे से तीन चार मिनट पकाएंगे हाई फ्लेम पर। और साथ ही साथ इसमें हम डाल दिए हैं हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसे हम अच्छे से हाई फ्लेम पर दो तीन मिनट और गाढ़ा कर लेंगे। तो यहाँ हमारे खीर अच्छे से गाढ़ा हो चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे भुने हुए किशमिश।
और इसे हम और दो मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लेंगे ताकि हमारी खीर अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसे पका लिया है और हमारा खीर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे हम सर्व करेंगे। तो यहाँ हमने इसे गर्म गर्म ही सर्व किया है। इसे आप ठंडा गर्म किसी तरह से भी यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। और इसे हमने वो कटे हुए काजू और बादाम से गार्निश कर दिया है। ये खीर ठंडा होने के बाद अभी और गाढ़ा होगा। इस खीर को आप व्रत में भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसे आप जब मन तब बना के खा सकते हैं। इसे आप त्यौहार पर भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो हमारी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी।